कि शादी शुदा पूरुशों को औरते क्यों पसंद करती है उसके आठ कारण मैं भी आपको बताने वाला हूं मेरा नाम है डॉटर दीपक केड़कर मैं काउंसिलर हूं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा व्यसनम मुक्तित ने महाराष्ण में पिछले 40 साथ से अकोला में प्रैट्रिस कर रहा हूं मेरा ट्रांस्फॉर्मेशनल कोच हूं मोटिवेशनल स्पीकर हूं बिजनेस कोच हूं आगी बताने माला हूं कि एक्स्त्री शादी शुदा पुनुशों के तरफ क्यों आकरशित होती है उसके आठ कारण क्या है नंबर एक क्या होता है कि मतलब इसकी शादी हुई नहीं है एसे आठ के तरफ आकरशित होना और उसके साथ में डेटिंग करना यह उसको जरा इनसेक्यूर लग सकता है या लगता है उसको लगता है कि उसकी शादी हुई नहीं है पर समझो अपन उसके आठ करते है यह बातचीत करते है और प्यार हो गया तो प्राबलेम हो जाएंगा इसलिए वो पसंद करते है और प्रिशादी देशिदा आधमी रहा तो वो अगे बढ़ने का चांस कम है क्यूंकि वो सादी होडा है इतलिए उसको उसको मज़ा आती है इसका अदम बात्चीत करना यह ृटिंग करना कि लिए पहला कारण है तो वही सिंगल मैं के साथ में उसको इन सेक्यूरिटी रहती है, क्योंकि आगे मैंटर बढ़ सकता है, नमबर दो, वो क्या है कि शादिशेता आदमी में एक आइडियल हस्बंड डिखती है, कि नहीं हस्बंड कैसा आइडियल है, कि इतने अच्छे उसके संबंदे उसके पतनी के साथ में, उसका फैमिली स् नमबर तीन, क्या है कि शादिशेता आदमी अपनी जिन्दगी, अपना भयवाईक जीवा ने उसको दाव पे लगा कि इसके साथ में डेटिंग कर रहा है, तो उसको यह रिस्क वो ले रहा है, वो रिस्क उसको जादा किक देती है, एक अवरत को, कि वो तो शादिशेता है और तबी भी वो रिस्क ले रहा है और अपने साथ में डेटिंग कर रहा है, तो जो लेना उसको वो इगो बुस्तिंग होता है, कि मतलब मैं कितनी महत्वक्य हूं कि वो रिस्क लेकी भी मेरे साथ में आकर बातचीत करता है, या मेरे प्यार में है, नमबर 4, जब कोई को यह पnteered कर रहहा है कि इसका कोई के टारीकी आपड़ी जालों कि दो का कोई आवेशनीब हो है यही जानी देक सब्सक्रूब कर रहा है चानी करते हैं शाहरी शुदा आद्मों एक stable आदमी करके देखती है कि यह stable है क्या है कि उसको शादी शुदा है उसके बच्चे है उसका job stable है उसका business है वो mature दिखता है तो एक stable आदमी है और stable आदमी जो है तो इदर उदर होने के chances कम है मतलब ज्यादा इदर और किसी के प्यार में जाएंगा नहीं या और कुछ गड जो है वो इसके साथ में पटी नहीं है मेरे एक सा राइप के साथ में मेरे बv complaint सेख में मुझे play नहीं करती है मुझे वाइफ जो है फो पेशेंड वो मानसी थी कि है वो प्यार नहीं करती है मतलब ऐतलो असे और यह कारण वो देता जब है तब उसको हो यह उसका जो वो एकसेप्ट कर लेती है और वो जूटा एकसेप्ट करके मरसी करके वह जो दुखी है उसके लाइफ में तो ठीक है मेरे पास में आ रहा है तो मैं उसका दुख बूर कर रही हूं वो उसका जूटा भी है और उसको खरा लगता है वो एकसेप्ट करती है और उसके साथ में व वह भी कोई ऐसे संबन थे और वह इसन देखे तो उसको मालम है जिए ठीक ऐसे चलते रहता है और जब पेरेंट्स ने इस तरह का बियावर क्या हुआ है तो इसको भी लगता है कि अपने भी किया तो क्या प्राब्लम है और वह भी फिर वह शादिशुदा आदमी के प्यार मे हुआ फादर को गमाना पड़ा फादर की डेथ हो गई और इसके वह जैसे फादर का प्यार नहीं मिला हो सकता है कि फादर बहुत ही डॉमिनेटिंग है बहुत ही घुसा करने वाला है तो वह फादर के साथ में प्यार नहीं कर सकी तो सब अभी वह यह आदमी के उपर निका कि नहीं इसके साथ में प्यार करूं तो मैं सेख भी हूं और फादर के साथ में जो नहीं मिला वो मुझे यहां मिल सकता है तो यह ऐसे आठ रीजन्स है कि वही एक शादिशना आदमी के सांथ में एक औरत प्यार में क्यों पड़ती है युद आपको अच्छा लगा तजूर लोगं को शेर गरो, thank you very much